आज आपको बताया जाएगा bottle jaw and liver fluke का ट्रीटमेंट कि क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए। यदि आपकी जो गाय भैंस हैं उनमें यदि Liver फ्लूक यदि डिजीज़ हो जाती है तो उसमें क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, यानी किस तरह का स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट करना चाहिए और किस तरह के सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं जो कि आप अपने पशु में पहचान सकते हैं। क्योंकि बहुत इस तरह के एरिया हैं जहां पर इसमें Liver फ्लूक और बोतल जाके केस आप देखने को मिल रहे हैं। एक और बताना चाहता हूं कि Liver फ्लूक और बोतल जाके केस को आप हल्के में भी नहीं लेना चाहिए, इससे पशु की जान भी जाती है। बहुत इस तरह के पशु हैं, यदि ये लंबा समय यदि ले लेता है तो इसमें पशुओं की मौत भी बहुत ज़्यादा होती है। रही बात इसके अंदर किस तरह का ट्रीटमेंट किया जाता है, पूरी डिटेल से आपको बता दिया जाएगा। बहुत लंबा ट्रीटमेंट भी नहीं है, सही समय पर यदि आप जान पहचान कर लेंगे तो आप अपने पशुओं को आसानी से बचा सकते हैं। हालांकि जो इस चैनल पर भी नए आए हैं, पहली बार आप इस चैनल से जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर पता है कि आपको सही और सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, सबसे पहले आपको शॉर्ट में हिंट्स देना चाहता हूँ। वैसे पूरे डिटेल से सिम्टम्स मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है कि किस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं और क्या होता है। लेकिन सबसे पहले तो ये बताना चाहता हूँ कि जब यदि आपके जो गाय भैंस हैं उसमें यदि जो Liver फ्लू के सिम्टम्स ये हैं कि आपकी जो गाय भैंस हैं उसके जबड़े के नीचे यानी गले के पास जबड़े के नीचे वाले हिस्से में एक लंबी तरह की सूजन आ जाती है। छोटी सूजन नहीं ऐसे कि भाई गेंद सी बन गई है, वह नहीं, लंबी सूजन रहती है गले के नीचे, जो आपको वीडियो में दिख रही है। गले के नीचे यदि लंबी सूजन होती है। रही बात जब आप सूजन को टच करते हैं हाथ से तो वह नरम होती है। नरम कैसे? जिस तरह से यदि आप लगाएंगे, जिस प्रकार से किसी प्लास्टिक की थैली है उसके अंदर यदि पानी रहता है या कोई नरम है जिससे कि वो दब जाती है, तो ये देख लेना चाहिए कि आपकी जो गाय भैंस हैं उसके अंदर Liver फ्लूक हो चुका है। रही बात कई बार गोबर पतला करती हैं और उस गोबर में दुर्गंध आती है, बदबू आती है, तो भी आपके पशु में Liver फ्लूक का है। रही बात यदि समय यदि धीरे धीरे निकल जाता है तो उसमें खाना पीना भी पशु छोड़ देता है। तो इस बात का शुरुआती स्टेज में यदि आप इसका सूजन गले के नीचे सूजन लंबी आ गई, बोतल की तरह सूजन लंबी आई है, तो ये देख लेना चाहिए कि Liver फ्लूक हो चुका है। रही बात ये ज़्यादातर कैसे फैलता है, शॉर्ट में बताना चाहता हूँ कि यदि आप अपने पशु को जो बाहर छोड़ते हैं, चारागाह में छोड़ते हैं, जो नज़दीक यदि तालाब हैं या वहाँ पर तालाब की वजह से घास खड़ी है पुरानी, तो उसमें उस तरह के परजीवी होते हैं इन जो कि आपके पशुओं के लिए नुकसान करते हैं। वो पेट में जाकर के क्या करते हैं, उनके बारे में पूरी साइकिल किस तरह से बनती है वह तो मेरे चैनल पर वीडियो भी बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में आपको ट्रीटमेंट बताया जाएगा। तो उस स्थिति में हालांकि यदि आप अपने पशु को खोलते भी नहीं हैं, जहाँ पर तालाब है, चारागाह है, लेके जाते हैं, यदि वहाँ से यदि आप कुछ घास या चारा यदि पशुओं को लेकर के घर पर लेकर के आते हैं, उसकी वजह से भी पशुओं में इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है। रही बात इस तरह की दिक्कत में पशुओं को नुकसान भी होता है। रही बात बोतल जा के लिए क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, वह मैं आपको मेरी टेबल पर लेकर के लाइव दिखाऊंगा कि इस तरह का यदि आप ट्रीटमेंट करेंगे तो आप अपनी गाय भैंस को बचा सकते हैं।
जो आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रहा है वह ट्रीटमेंट स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट बताऊंगा, ज़्यादा आपको इस तरह का कोई ट्रीटमेंट नहीं है। रही बात यदि आप जो ये ट्रीटमेंट करेंगे आप अपने पशुओं को आसानी से, यदि इस तरह की दिक्कत हो चुकी है तो आराम से आपके पशु में बोतल जा है, लीवर फ्लूक हो चुका है तो आसानी से आपके पशुओं का इलाज हो जाएगा। देखो इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है Levamisole and hydrochloride and oxyclozanide salt की। जिस तरह से आपको दिख रही है नीलजान में है, ये क्या है नीलजान इसमें बेटर रिजल्ट इसलिए देती है, या आप ऑक्सीक्लोजेनाइड साल्ट की है जिस प्रकार से इसमें मेन रोल तो होता है ऑक्सीक्लोजेनाइड साल्ट का। रही बात इसमें लिवामाइसोल भी है, हाइड्रोक्लोराइड भी है, ऑक्सीक्लोजेनाइड भी है, कॉपर, जिंक, कोबाल्ट भी है, जो कि आपके पशुओं को होने वाले अन्य बीमारियों से जो कोई भी दिक्कत है तो उनको स्ट्रेस से बचाती भी है। तो आपको क्या करना है, जो ये नीलजान आती है जो विरबे की है आपको कहीं पर भी किसी भी क्षेत्र में मिल जाएगी। इसकी डोज आप जो बड़े पशु हैं, जैसे इसकी यदि डोज माने तो एक एम एल चार के जी बॉडी वेट, तो जिस तरह से यदि आपके पशुओं का बॉडी वेट साढ़े तीन तीन सौ से चार सौ के जी तक है तो उसे आप सौ एम एल एक साथ ओरेली पिला देनी है। और जब भी यदि इस तरह का केस होता है तो उसमें आपको ये रिपीट भी करनी है। रिपीट कब करनी है कि आप सात दिन बाद में भी इसको रिपीट कर सकते हैं। यदि नॉर्मल है, यदि एक डोज देने के बाद में आपके पशु ठीक हो जाते हैं तो आप चौदह दिन बाद में भी इस दवा को रिपीट कर सकते हैं, लेकिन इस तरह के केस में आपको रिपीट ज़रूर करनी है। रही बात यदि आपको लिवामाई ऑक्सीक्लोजेनाइड साल्ट की यदि बोलस मिल रही है तो उनका भी आप प्रयोग कर सकते हैं, जो तीन ग्राम से लेकर के चार ग्राम तक मिलती हैं। और इस मेडिसिन का प्रयोग यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है उसमें भी आप कर सकते हैं, क्योंकि ये प्रेगनेंसी से भी होता है, तो आपको ये तो करना ही करना है। कई बार क्या हो जाती है कि पशु में दिक्कत हो जाती है, डायरिया है, दस्त करने स्टार्ट हो जाता है, तो उसमें आप साइड थेरेपी के तौर पर, हालांकि मेन रोल तो इसी का ही होता है, तो आप उसमें एंटीबायोटिक बोलस का भी प्रयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से ओफ्लोक्सासिन एंड ओरिंडाजोल बोलस है, जिस प्रकार से ओफ्लोकाइन ओजेड बोलस आती है मेनकाइंड की, तो ये एंटीबायोटिक बोलस भी आप उस पशु को दे सकते हैं। जिस तरह से ये दो बोलस जो बड़े पशु हैं उनमें आप दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम लगातार दो से तीन दिन आप इस बोलस का भी प्रयोग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, एंटीबायोटिक के तौर पर भी ये काम करेगी। और यदि कम है तो आप दो बोलस दिन में लगातार तीन दिन दे सकते हैं, या जिनका बॉडी वेट कम है 200 से 250 केजी है तो उनमें आप एक बोलस सुबह और एक बोलस शाम आप लगातार तीन दिन तक आप इस बोलस का भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि ओफ्लोकाइन ओजेड बोलस नहीं मिल रही है तो उसमें आप जो ये एंटीजेड आती है नॉरफ्लोक्सासिन एंड टिंडाजोल बोलस, इस बोलस का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। इन दोनों में से कोई सी भी एक बोलस का ही आपको प्रयोग करना है। दोनों एंटीबायोटिक बोलस हैं जो इस तरह की आती है एंटीजेड। ये एंटीजेड भी यदि जिन पशुओं का बॉडी वेट।
300 केजी से ज़्यादा है तो इन्हें आप दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम को आप लगातार तीन दिन तक प्रयोग कर सकते हैं। या जिन पशुओं का बॉडी वेट कम है तो इन्हें आप एक बोलस सुबह और एक बोलस शाम लगातार तीन दिन तक आप इनका, इन दोनों में से कोई एक ही बोलस आपको एंटीबायोटिक में प्रयोग करनी है, दोनों एक साथ प्रयोग नहीं करनी है। इस बात का भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है। रही बात इस तरह के केस में क्या हो जाता है कि यदि आपका पशु क्या थोड़ा बहुत खाना पीना कम कर देता है, शांत हो जाता है, खाना पीना कम कर देता है, तो उस स्थिति में आप जो बेलामाइल इंजेक्शन आता है, B complex and liver state injection, इस इंजेक्शन का भी आप प्रयोग साथ में ज़रूर करवाएं यदि बेटर रिजल्ट लेना है। जो बड़े पशु हैं, जो लार्ज एनिमल्स हैं, उनमें आप 10 एम एल इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन उन पशुओं को ज़रूर लगाएं। ये इंजेक्शन आप उन पशुओं में लगातार तीन से चार दिन तक प्रयोग कर सकते हैं। ये इंजेक्शन भी आप अपने पशुओं को, जो दूधारू पशु हैं, प्रेग्नेंट है, उनके लिए सेफ रहता है, तो ये इंजेक्शन भी आप प्रयोग कर सकते हैं। एक और बात बताना चाहता हूँ कि ये तो इंजेक्शन इस तरह की ट्रीटमेंट से आपके पशु में यदि Liver फ्लूक है, Bottle jaw हो जाता है, ठीक हो जाता है, ये इंजेक्शन भी लगा सकते हैं। रही बात बहुत इस तरह के इसमें क्या होता है कि ज़्यादा इसमें फीवर वह नहीं रहता है। यदि बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, यदि पशु में फीवर है हो जाता है, कई बार टेम्परेचर थोड़ा आ जाता है, तो उसमें टेम्परेचर के जो एनाल्जेसिक इंजेक्शन है वो लगाए जाते हैं, लेकिन उसमें कोई इनकी जरूरत नहीं है। एक और बताना चाहता हूँ कि यदि आपके पशु में Oxyclozanide से असर नहीं हो रहा है, पशु में यदि आपने एक डोज दे दी असर नहीं हो रहा है, तो उसमें आप Closacental जो बोलस आती है, Closacental जो जाइक्लोज बोलस आती है छः ग्राम की, इस बोलस का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसकी डोज होती है दस ग्राम पर केजी बॉडी वेट, यानी जिन पशुओं का बॉडी वेट छः सौ पाँच सौ के जी से छः सौ के जी तक है, तो इन्हें आप ये एक बोलस जो ये छः ग्राम की आती है उन पशु को एक बार दे सकते हैं। कहने का मतलब है कि यदि बेटर रिजल्ट लेना है तो आपको ये Closacental जो बोलस है वह आप अपने पशु में प्रयोग कर सकते हैं Bottle jaw और इस तरह के बीमारी में। यदि जिन पशुओं का बॉडी वेट 300 केजी के लगभग है तो उन्हें हाफ बोलस का ही प्रयोग करना है। यदि आप जाइक्लोज बोलस प्रयोग कर रहे हैं तो उसमें आप नीलजान बोलस का, नीलजान लिक्विड है, उनका प्रयोग न करें, सिर्फ इसी का ही प्रयोग करना है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी असिस्टेंट है उनके साथ आप शेयर कर दें। इसी तरह वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।